ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव, जय शिव शंभो। जब कोई काम बीच में आकर रुक जाए या कोई काम बनते बनते रह जाए, आखिरी स्थिति में आकर काम का नहीं बनना, चाहे वो कानूनी लीगली केस हो या किसी प्रकार से व्यापार में हो या किसी व्यापार में हमने साझेदारी करी है, बाद में किसी व्यक्ति का पीछे हट जाना, छल कपट धोखा देना, या एक छोटी सी शुरुआत जो हम कर रहे हैं वो शुरुआत तो कर दी है लेकिन चीज़ें फिर भी हमारे जिस प्लानिंग के हिसाब से हमने की वैसा चीज़ें नहीं हो रही है। तो अगर आपके भी कामों में बहुत बार रुकावटें आती है, अगर आपके साथ भी आपके काम नहीं बनते हैं, आपके साथ भी ऐसी स्थितियां हो रही है कि चीज़ें जैसी हम सोच रहे हैं, जैसा हम प्लान कर रहे हैं वैसा थोड़ा होता है, लेकिन बाद में सब चीज़ें अलग हो जाती हैं। हम बहुत मेहनत करते हैं, बहुत कोशिशें भी करते हैं, लेकिन उसके बाद भी वो काम हमारे नहीं बनते हैं। कम से कम उस काम के दो स्थितियाँ ही हो जाए, फुल एंड फाइनल ना हो, लेकिन कुछ रिलीफ तो मिले, कुछ चीज़ें तो हमें चलने के लिए जगह मिले, हम इंतज़ार भी करने को तैयार हैं, सब चीज़ें करने को तैयार हैं। ऐसी परिस्थिति अगर किसी जातक के साथ, आपके किसी रिश्तेदार के साथ, परिवारजन के साथ या आप स्वयं के साथ हो रही है बहुत दिनों से, बहुत महीनों से, या आपके जीवन में इस तरह की परिस्थितियाँ हमेशा बनी रहती है, तो ज़रूर यकीन मानिए ये वीडियो में मैं कुछ ऐसी चीज़ें आपके साथ साझा करूंगा, ऐसे उपाय आपके साथ साझा करूंगा, ऐसी बातें आपके साथ साझा करूंगा, वो करने के बाद डेफिनेटली आपको बहुत हद तक रिलीफ मिलेगा, आपके काम बनेंगे और जो भी कामों में आपके अड़चने रुकावटें आ रही हैं उनमें बहुत हद तक आपको सफलता मिलेगी। क्योंकि यह प्रयोग जिन भी जातकों ने किए हैं उन्हें बहुत फ़ायदा मिला है। आप अगर करेंगे तो आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। बस मेरा एक निवेदन है, इस वीडियो को आखिरी तक देखकर चीज़ों को बहुत बारीकी से समझना होगा। सबसे पहला प्रयोग आपको करना है कि अपने घर के आसपास जो भी शिवालय हो, शिव मंदिर हो आपके घर के आसपास, एक लाल या काला, काला, लाल या काला कपड़े में से कोई एक कपड़ा ले, छोटा सा कपड़ा ले, ज़्यादा बड़ा लेने की आवश्यकता नहीं है। पांच प्रकार के धान एक मात्रा में, चाहे आप दो दाने रखें, ग्यारह दाने रखें, थोड़े थोड़ी मात्रा में पांचों धान आपको रखना है। पांचों धान थोड़ी थोड़ी मात्रा में रखने के बाद में जो भी हमारे घर के आसपास शिव मंदिर है उस पांचों धान की काले या लाल कपड़े में एक गांठ बांध लें और शिव लिंग को अर्पित कर दें। शिव चालीसा वहाँ पर आपको पढ़ना है। शिवलिंग पर उस पोटली को रख दें और शिव चालीसा का एक बार, दो बार, तीन बार, पाँच बार, ग्यारह बार यथाशक्ति आप शिव चालीसा का पाठ करें। शिव चालीसा का पाठ करने के बाद में वह जो पोटली है जिसमें पांच प्रकार के धान रखे हैं एक नियत मात्रा में, वह या तो अपने कार्य क्षेत्र में या अपने पर्स में या अपने घर में उसे आप रख लें। जब आप उसे अपने पर्स में, अपने कार्य क्षेत्र में रखेंगे तो आप देखेंगे कि आपके कार्यों में एक यकायक बहुत ज़्यादा सकारात्मक परिणाम आपको देखने को मिलेंगे।
दूसरा प्रयोग यहीं पर आपको करना है कि अपने कार्य क्षेत्र में, अपने घर में नियमित आप घटते क्रम में, बढ़ते क्रम में हनुमान चालीसा का पाठ करें। मान लीजिए आज ग्यारह बार करा, अगले दिन दस बार करें, फिर दस के बाद आप नौ बार करें, फिर आठ बार करें, ऐसे दिनों तक, मतलब अगर आप ग्यारह दिन का प्रण लेंगे तो ग्यारह दिन तक में ग्यारहवें दिन पहले नंबर पर पहुंचना है। पहले दिन ग्यारह, फिर दस, फिर नौ, फिर आठ, फिर सात, फिर छः, ऐसे हमें करना है। ऐसा करने से बहुत राहु से और केतु से जुड़े हुए जितने सारे विकार हैं हमारी कुंडली में, जितने सारी परेशानियां हैं, उनसे हमें रिलीफ मिलेगी। तो या तो बढ़ते क्रम में करें या घटते क्रम में, आज एक बार करा, कल दो बार, फिर तीन बार और ग्यारहवें दिन तक ग्यारह बार आपको करना है। यह प्रयोग आप दो महीने में एक बार आपको ज़रूर करना है। आपको साल में छः बार अवश्य रूप से करना है। थोड़ा वक्त निकालें और इस प्रयोग को करें। घर में कर सकते हैं, हनुमान जी के मंदिर में कर सकते हैं, शिवालय में कर सकते हैं, कहीं भी जहाँ भी आपको उचित लगे, बस नहा धोकर साफ सुथरे कपड़े पहनकर दीपक जलाकर ज़रूर से करें। इसके बाद अगर हो सके तो एक सौ आठ बार राम नाम के जप करें, उससे भी बहुत हद तक सीताराम नाम का जप करें, उससे भी बहुत रिलीफ मिलेगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय।